हेलो साथियों, मैं By~Bikesh kumar एक बार फिर से आप सभी को अपने चैनल Knowledge Junction Masti में दिल से स्वागत करता हूं। साथियों, ये daily practice set का आज आठवां वीडियो episode है, जिनमें कुल 60 प्रश्नों का संग्रह किया गया है। तो आइए लगाते हैं इन 60 प्रश्नों में आप देखते हैं कुल कितने प्रश्नों का जवाब दे पाते हैं। तो बिना देर किए हुए चलते हैं हम पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न लिखा गया है,
पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल है। तो साथियों, पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल ये मृत सागर जो जॉर्डन में स्थित है। उसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, देश के स्टॉक एक्सचेंज को कौन नियमित करता है? तो देश के स्टॉक एक्सचेंज यानी शेयर बाजार को नियमित करने वाले संस्था है SEBI, option number D, security exchange board of India, जिनकी स्थापना 1988 ईस्वी में हुआ था। तो साथियों, आपको पता है आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 ईस्वी को हुआ था। और जबकि बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, जिसकी स्थापना 1875 ईस्वी में हुआ था। तो चलते हैं फिर आज के अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो साथियों, बीबी का मकबरा ये औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है और इसे ताजमहल का नकल या ताजमहल का फूहड़ कहा जाता है। जबकि ताजमहल आगरा में स्थित है, शाहजहां के द्वारा बनवाया गया था, जबकि बीबी का मकबरा औरंगजेब के द्वारा बनवाया गया था। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। आज का प्रश्न है, डाचीगाम अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में है? तो साथियों, डाचीगाम अभ्यारण्य भारत के जम्मू कश्मीर में है, जो कि कस्तूरी महामृग के लिए प्रचलित है। जबकि पिनेर घाटी हिमाचल प्रदेश में है। चलते हैं फिर आज के अगले प्रश्न में। आज का अगला प्रश्न है, वियना किस नदी के किनारे बसा है? तो साथियों, वियना, बेलग्रेड, बुखारेस्ट ये प्रसिद्ध नगर डेन्यूब के किनारे है, जबकि इंग्लैंड के राजधानी लंदन टेम्स नदी के किनारे और इटली के राजधानी रोम हडसन नदी के किनारे, जबकि सॉरी इटली के राजधानी रोम टाइबर नदी के किनारे हैं, जबकि न्यूयॉर्क अमेरिका के एक स्थान है न्यूयॉर्क, जो कि हडसन नदी के किनारे है।
तो चलते हैं फिर अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, ताजिकिस्तान की राजधानी है। तो साथियों, ताजिकिस्तान की राजधानी दुशानबे है, जबकि कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना या इन्हीं का नाम बदलकर अब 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 कजाकिस्तान का राजधानी नूर सुल्तान कर दिया, जबकि इसका पुराना राजधानी अस्ताना था। और उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद है। फिर चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? सूर्य की किरणों की तीव्रता यानी उच्च ताप को मापते हैं उच्च तापी पायरोमीटर से या एक्टियोमीटर से, यानी सूर्य की तीव्रता हम एक्टियोमीटर से या उच्च तापमापी पायरोमीटर से मापते हैं, जबकि पौधे की रेखीय वृद्धि क्रेस्कोग्राफ के द्वारा मापते हैं और वायुमंडलीय दाब बैरोमीटर के द्वारा मापते हैं। तो साथियों, चलते हैं आज के अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र स्थित है। तो औद्योगिक विष विज्ञान केंद्र ये लखनऊ में स्थित है, जबकि ओएनजीसी का मुख्यालय देहरादून में है और जबकि राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला मैसूर ये नागपुर में स्थित है। फिर चलते हैं अगले प्रश्न में। आज का अगला प्रश्न है, कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र है। साथियों, कास्टिक सोडा या सोडियम हाइड्रोक्साइड एक ही नाम हुआ, जिनका सूत्र होता है NaOH, सोडियम हाइड्रोक्साइड या कास्टिक सोडा NaOH और NaHCO3, NaHCO3 ये हो गया सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसका उपयोग हम सब खाने में करते हैं, यानी ये हो गया खाने वाला सोडा। उसके बाद है NaCl सोडियम क्लोराइड, जिसे हम टेबल सॉल्ट कहते हैं। उसके बाद है Na2CO3। तो साथियों, ये हुआ मेरा धोवन सोडा। तो फिर चलते हैं आज के अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, उत्तर पश्चिम रेलवे का मुख्यालय है।
तो साथियों, उत्तर पश्चिम रेलवे का मुख्यालय जयपुर है, जबकि पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय हाजीपुर में है और जबकि उत्तर रेलवे का मुख्यालय नई दिल्ली में है, जबकि पश्चिम रेलवे का मुख्यालय मुंबई चर्च गेट है। और अगर पश्चिम मध्य रहेगा यानी सेंट्रल, ये सॉरी, अगर सेंट्रल रेलवे पूछेगा यानी मध्य रेलवे, तो वो हो जाएगा C S T Shivaji Chhatrapati Shivaji terminal, यानी सेंट्रल रेलवे शिवाजी टर्मिनल और पश्चिम रेलवे मुंबई चर्च गेट। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया के द्वारा होता है? तो साथियों, बैक्टीरिया के द्वारा तपेदिक, हैजा, तपेदिक को ही हम टीबी बोलते हैं, ट्यूबरक्लोसिस या यक्ष्मा, ये तपेदिक, हैजा, टाइफाइड ये प्रसिद्ध जीवाणु द्वारा रोग है। जबकि चेचक और मम्प्स, पीलिया या पीलिया को ही जॉन्डिस या हेपेटाइटिस बोलते हैं, ये सब वायरस के द्वारा होने वाला है। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम संपूर्ण भारतीय फिल्म 1913 ईस्वी में बनाई गई थी, इसका नाम था। तो भारत में सबसे पहला फिल्म जो बना था 1913 ईस्वी में, तो साथियों इनका नाम पूछ रहा है क्या है, तो देखते हैं इसका ऑप्शन में। तो ऑप्शन है आलम आरा, लैला मजनू, आग या राजा हरिश्चंद्र। तो साथियों 1913 ईस्वी में भारत का सबसे पहला फिल्म बना था राजा हरिश्चंद्र, जो कि ये मूक फिल्म था और इनके निर्माता निर्देशक ये दादा साहब फाल्के थे। जबकि पहली बोलती फिल्म भारत के आलम आरा हैं, जिसके डायरेक्टर अरशद ईरानी हैं। चलते हैं अगले अगले सवाल में। अगला सवाल है, शब्द बटरफ्लाई स्ट्रोक संबंधित है। तो साथियों बटरफ्लाई स्ट्रोक या बेस्ट स्ट्रोक ये शब्द तैराकी से संबंधित है। चलते हैं अगले प्रश्न में। आज का अगला प्रश्न है, रिएक्टर स्केल निम्नलिखित की तीव्रता मापता है। तो साथियों रिएक्टर स्केल जो है भूकंप की तीव्रता मापते हैं, ऑप्शन नंबर ए। जबकि समुद्र की गहराई फायदोमीटर के द्वारा मापते हैं। और रिएक्टर स्केल का खोज सन 1935 ईस्वी में चार्ल्स रिएक्टर के द्वारा किया गया। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर बी। ये प्रसिद्ध गुप्त शासक थे जिन्होंने आर्यावर्त के नौ राजा और दक्षिणावर्त के बारह राजाओं को पराजित कर दिया था। इसीलिए इसे विसेंट स्मिथ के द्वारा, बी ए स्मिथ के द्वारा भारत का नेपोलियन कहा गया। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, खालसा, सिख खालसा स्थापित किया गया था किसके द्वारा? तो साथियों, सिख धर्म का खालसा पंथ स्थापित किया गया था सन सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में गुरु गोविंद सिंह के द्वारा। और ये गुरु गोविंद सिंह सिख धर्म के दसवें एवं अंतिम गुरु थे, जबकि सिख धर्म के पहले गुरु थे गुरु नानक, जिन्होंने सिख धर्म की स्थापना किया था। जबकि तेग बहादुर सिख धर्म के नौवें गुरु थे और हरगोविंद सिख धर्म के छठे गुरु थे। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, संतोष ट्रॉफी संबंध है। तो साथियों, संतोष ट्रॉफी खेल का संबंध ये फुटबॉल से है, जबकि Wills trophy, Irani trophy, Deodhar trophy, C K Naidu trophy या वर्ल्ड कप, चैंपियन ट्रॉफी ये सब क्रिकेट से संबंधित हैं, जबकि बाकर कप गोल्फ से संबंधित है और नेहरू कप बास्केटबॉल से संबंधित है, जबकि नेहरू ट्रॉफी हॉकी से संबंधित है। साथियों, नेहरू ट्रॉफी हॉकी और जबकि नेहरू कप बास्केटबॉल। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, यूनेस्को का मुख्यालय है। तो साथियों, यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है और ये जो है यूनेस्को, यूनेस्को की स्थापना सन 1946 ईस्वी में हुआ था। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, वास्को डी गामा सीधे समुद्री मार्ग से यूरोप से भारत को सर्वप्रथम खोजते हुए कालीकट के समुद्र तट पर पहुंचा था। तो वास्को डी गामा जो है समुद्र तट के रास्ते से भारत के खोज करते हुए कालीकट पहुंचा था सन चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। ऑप्शन नंबर डी। चलते हैं अगले प्रश्न में। आज का अगला प्रश्न है, भारतीय नौसेना में शामिल प्रथम नाभिकीय पनडुब्बी का नाम है। तो भारतीय नौसेना में शामिल प्रथम नाभिकीय पनडुब्बी का नाम है चक्र।
तो चलते हैं आज के अगले प्रश्न में। आज का अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पिंपरी निम्नलिखित के लिए प्रसिद्ध है। तो पिंपरी जो है ये पुणे में स्थित है, जो कि पेंसिलिन उद्योग के लिए प्रचलित प्रचलित है। पुणे महाराष्ट्र में ये पेंसिलिन उद्योग के लिए है। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, टॉर्नेडो निम्नलिखित में से मेल खाता है, यानी टॉर्नेडो क्या है? टॉर्नेडो, हरिकेन और टाइफून, ये सब जो है साथियों ये चक्रवात हैं। चक्रवात में आपको एक बात याद रखना है कि चक्रवात में जो है निम्न दाब का केंद्र रह जाता है, यानी बीच में, यानी इसमें होता क्या है, बीच में निम्न दाब का केंद्र रहता है और इसमें बाहर से जो है वायु अंदर की ओर आता है। चक्रवात में बाहर से वायु अंदर की ओर आता है, जबकि प्रति चक्रवात में जो है वायु, इसमें होता क्या है, उच्च दाब का केंद्र रहता है अंदर में और प्रति चक्रवात में वायु जो है अंदर से बाहर की ओर जाता है। यानी चक्रवात में वायु अंदर की ओर जाएगा और इसके विपरीत प्रति चक्रवात में वायु बाहर की ओर जाएगा केंद्र से। फिर चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, सबसे पहले कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल का खोज हुआ था? तो साथियों, सबसे पहले हड़प्पा कालीन स्थल वो हड़प्पा ही था जिसका खोज हुआ था सन 1921 ईस्वी में, और इनके खोजकर्ता थे राय बहादुर दयाराम सहनी। जबकि मोहनजोदड़ो की खोज सन 1922 ईस्वी में हुआ था और इनके खोजकर्ता थे राखल दास बनर्जी। जबकि लोथल ये जो थे सिंधु सभ्यता के प्रसिद्ध बंदरगाह थे। भारत की नागरिकता निम्नलिखित में से किस प्रकार से प्राप्त की जा सकती है? तो साथियों, भारत की नागरिकता संबंधी अधिनियम सन 1955 में बना था और आपको पता है कि नागरिकता भाग दो के अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में वर्णित है और इनमें कहा गया है कि नागरिकता जन्म से और वंशानुगत क्रम से तथा देशीयकरण से, यानी ये सभी प्रकार से आप जो है नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। यानी इसका राइट आंसर ऑप्शन डी। उसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, टिहरी बांध स्थित है। तो साथियों, टिहरी बांध ये भागीरथी नदी पर स्थित है और ये उत्तराखंड में है और ये जो है भारत की सबसे ऊंची बांध है। फिर चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, सिंधु नदी का उद्गम स्थल है। तो सिंधु नदी का उद्गम स्थल तिब्बत में स्थित मानसरोवर झील है, ऑप्शन नंबर सी। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, लगातार बढ़ती कीमतों की प्रक्रिया कहलाती है। तो साथियों, लगातार बढ़ती कीमतों की प्रक्रिया मुद्रास्फीति कहलाती है, यानी ऑप्शन नंबर डी। इसका मतलब यही हुआ कि लगातार किसी भी वस्तु का मूल्य बढ़ रहा है और उसके तुलना में मुद्रा का मूल्य कमी हो रहा है, यानी वस्तु के मूल्य में वृद्धि होना और मुद्रा के मूल्य में कमी होना ही मुद्रास्फीति कहलाती है। जबकि वस्तु का बहुत अधिक उत्पादन हो गया हो और बिकना बंद हो जाए तो उसे हम आर्थिक मंदी कहते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, नाभिकीय क्रियाओं में नाभिकीय क्रियाओं में उपयोग किसका उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है? तो साथियों, ईंधन के रूप में जो है नाभिकीय क्रियाओं में यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। फिर चलते हैं और जैसे भारी जल दिया हुआ है तो भारी जल और ग्रेफाइट, भारी जल और ग्रेफाइट का प्रयोग नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में करते हैं, जबकि कैडमियम और बोरोन के क्षर का उपयोग रिएक्टर के नियंत्रक क्षर के रूप में करते हैं। और फिर चलते हैं आज के अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, रेशम कीड़ा अपना जीवन चक्र के किस अवस्था में वाणिज्यिक तंतु पैदा करते हैं? तो ये जो है अपने जीवन चक्र के प्यूपा अवस्था में, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। रेशम जो है, रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र के प्यूपा अवस्था में वाणिज्यिक तंतु पैदा करते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, ग्रीनविच स्थित है। तो साथियों, ग्रीनविच जो है ये यूनाइटेड किंगडम यानी यूके में स्थित है, जिसे ब्रिटेन कहते हैं या इंग्लैंड कहते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में अखिल भारतीय होम रूल लीग की स्थापना किसने की? तो साथियों, उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में होम रूल लीग की स्थापना एनी बेसेंट मद्रास में किया था और बाल गंगाधर तिलक तिलक महोदय पुणे में किया था, यानी पुणे में बाल गंगाधर तिलक और मद्रास में एनी बेसेंट। फिर चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, लाइफ, लाइफ ऑफ पाई ये पुस्तक है और कहता है इनमें से किसने लिखा? तो लाइफ ऑफ पाई पुस्तक के लेखक यान मार्टेल हैं, यानी option number A, life of Pi पुस्तक के लेखक यान मार्टेल। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, ताजमहल का डिजाइन किसने तैयार किया, यानी वो डिजाइन करने वाले वास्तुकार कौन थे? तो साथियों, ताजमहल का डिजाइन उस्ताद ईसा ने किया था, यानी इसका रूपरेखा दिया था, जबकि इसके स्थापत्य को बनाने वाले थे अहमद लाहौरी साहब, और ये ताजमहल बनवाने वाले शासक थे शाहजहाँ। चलते हैं आज के अगले प्रश्न में। निम्नलिखित में से कौन से दो राज्य का, दो राज्य के बीच जो है कावेरी जल विवाद होता है? तो कावेरी जल विवाद जो है यह 2 जून 2014 को, ए, दो हज़ार नब्बे, ए, उन्नीस सौ नब्बे को, 2 जून 1990 ईस्वी को कावेरी जल विवाद से निपटने के लिए ये एक अधिवेशन गठन किया गया था और ये कर्नाटक और तमिलनाडु दोनों राज्यों के बीच है, यानी कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच कावेरी जल विवाद चलता है और इनके लिए गठन किया गया था कावेरी जल विवाद अधिनियम 1990। फिर चलते हैं आज के अगले सवाल में। किस एकमात्र कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी? तो वो एकमात्र कांग्रेस का अधिवेशन 1924 ईस्वी का था, बेलगांव में आयोजित किया गया था, जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने किया था। तो ये गया वाला जो हुआ था बिहार में 1922 ईस्वी में, 1922 ईस्वी में इनके अध्यक्षता किए थे चितरंजन दास। तो चलते हैं साथियों अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, उपन्यास वार एंड पीस के लेखक कौन है? साथियों ये बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास है और ये बार-बार पूछा जाता है। तो वार एंड पीस के लेखक हैं काउंट लियो टॉलस्टॉय।
चलते हैं अगले प्रश्न में। आज का अगला प्रश्न है, एक्सरे का आविष्कार किसने किया? तो साथियों, एक्सरे का आविष्कार रॉयंट जॉन ने किया था, जिन्हें भौतिकी के क्षेत्र में सबसे पहले नोबेल प्राइज मिला था एक्सरे के खोज के लिए। और जबकि रेडियो का आविष्कारक मार्कोनी हैं और विटामिन डी के आविष्कारक हॉपकिंस हैं। तो चलते हैं आज के अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो उस समय स्वतंत्रता प्राप्ति के समय सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में कांग्रेस के अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे, ऑप्शन डी। चलते हैं अगले प्रश्न में। भारत में भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख है? तो साथियों, भारतीय संविधान के भाग पाँच में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख है, जिनमें अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक वर्णन है, जबकि भाग तीन में मौलिक अधिकार है, जिसका वर्णन अनुच्छेद बारह से पैंतीस में है, जबकि भाग दो में भाग दो में नागरिकता का उल्लेख है, जो कि अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक वर्णन है, और भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक है, जो कि अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक वर्णन है। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, मुख्य रूप से कौन सी वाहिकाएँ हमारे शरीर के विभिन्न भागों से हृदय तक रक्त का वहन करती है? तो साथियों, शरीर में जो है दो प्रकार के रक्त बहते हैं, एक शुद्ध और एक अशुद्ध। जबकि अशुद्ध रक्त शिरा के द्वारा बहता है और शुद्ध रक्त धमनी के द्वारा। और ये शिरा का काम है अशुद्ध रक्त यानी कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त, और धमनी में जो है ऑक्सीजन युक्त रक्त रहता है, यानी ऑक्सीजन रहता है धमनी में, जबकि कार्बन डाइऑक्साइड शिरा में। तो शिरा जो है हमारे शरीर के विभिन्न भागों से हृदय तक लाते हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। जबकि धमनी का काम है हृदय से शुद्ध रक्त को विभिन्न भागों तक, शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचाना। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, साबुन के साथ तत्परता के साथ झाग न बनाने वाले जल होता है। ना लगा हुआ है भाई, तो आसानी से झाग नहीं देता है साबुन के साथ वो कठोर दल, कठोर जल यानी हार्ड वाटर, जबकि मृदु जल में जो है साबुन आसानी के साथ झाग देता है।
तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एकमात्र तारा है? तो साथियों, ऑप्शन डी यानी सूर्य एक तारा है, जबकि पृथ्वी और शुक्र जो है यह एक ग्रह है, जबकि पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, पृथ्वी का अक्ष इसके कक्षीय समतल के लंब में, लंब से कितना झुका है? तो साथियों, पृथ्वी के अक्ष जो है इसके कक्षीय समतल के लंब से साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है, जबकि कक्षीय तल से रहेगा तो साढ़े छियासठ डिग्री हो जाएगा। अगर लंब पूछा जाएगा कक्षीय तल के लंब से तो साढ़े तेईस डिग्री, अगर लंब ना रहा, ना रहे तो साढ़े छियासठ डिग्री होगा। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, मुक्त रूप से निलंबित हुई सुई किस दिशा में टिकती है? तो साथियों, अगर हम सुई को मुक्त रूप से लटकाते हैं तो वह उत्तर और दक्षिण दिशा की ओर इंडिकेट करता है। चलते हैं अगले प्रश्न में। आज का अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधे द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? तो साथियों, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा हरे पौधे द्वारा जल से ऑक्सीजन गैस मुक्त होती है, यानी बाहर आती है, जबकि कार्बन डाइऑक्साइड का जो है उपयोग अंदर लेते हैं और इसी से कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज का निर्माण होता है। यानी ऑक्सीजन को छोड़ा जाता है प्रकाश संश्लेषण में, कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण किया जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है छियालीस नंबर, तड़ित चाल, तड़ित की चमक गर्जन पहले सुनाई देख, देखने में आती है क्यों? तो जब बादल गरजते हैं तो हमें सबसे पहले उनकी चमक सुनाई दिखाई देते हैं, जबकि सुनाई कुछ देर के बाद देते हैं। ये रियल बात है। तो साथियों, ऐसा इसलिए होता है कि प्रकाश की गति जो है ध्वनि की गति से अधिक होती है, यानी ऑप्शन नंबर सी, प्रकाश की गति अधिक ध्वनि की तुलना में। चलते हैं अगले प्रश्न में। चंद्र ग्रहण होता है, तो चंद्र ग्रहण होता है जब पृथ्वी, जब पृथ्वी जो है सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाएगा तो चंद्र ग्रहण हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। साथियों, इसमें होता क्या है, सूर्य कहीं पर नहीं होता है, एस हो गया सूर्य और ये हो गया ई अर्थ। तो सूर्य जो है और ये हो गया एम, चंद्रमा। अगर साथियों बीच में अगर पृथ्वी आ गया तो चंद्र ग्रहण हो जाएगा। अगर बीच में एम आ जाएगा यानी मून तो वो सूर्य ग्रहण हो जाएगा, जबकि सूर्य जो है अपने स्थान पर ऐसे ही रहता है। यानी बीच में चंद्रमा आएगा तो हो जाएगा सूर्य ग्रहण, अगर बीच में पृथ्वी आएगा तो हो जाएगा चंद्र ग्रहण। तो चंद्र ग्रहण पूर्णिमा के दिन, सूर्य ग्रहण अमावस्या के दिन होता है। चलते हैं अगले प्रश्न में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा प्रदान किया गया है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 के द्वारा विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था जम्मू कश्मीर को, जो कि अब इसे बर्खास्त कर दिया गया। और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन है और अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन किसी भी राज्य में लगाया जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, दुधवा नेशनल पार्क स्थित है। तो साथियों, दुधवा और पीलीभीत ये नेशनल पार्क उत्तर प्रदेश में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए। चलते हैं अगले प्रश्न में। आगे प्रश्न है, थीन बांध किस नदी पर स्थित है? तो साथियों, थीन बांध रावी नदी पर पंजाब में स्थित है। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, इसरो का पूरा नाम है। तो साथियों, इसरो का पूरा नाम इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसरो की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था और इसका मुख्यालय बंगलुरु में है। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, डायबिटीज बीमारी शरीर के जिस अंग को प्रभावित करती है वह है। तो साथियों, डायबिटीज बीमारी जो है शरीर के पेनक्रियाज यानी कि अग्नाशय को प्रभावित करता है और अग्न ये डायबिटीज जो होता है अग्नाशय के द्वारा जो है इंसुलिन नामक हार्मोन स्रावित होता है। इंसुलिन के कम स्रावन से डायबिटीज होता है, मधुमेह, और इंसुलिन के अधिक स्रावन से हाइपोग्लाइसेमिया बीमारी होता है। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, तड़ित चालक की खोज की थी। तो तड़ित चालक की खोज बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। तड़ित चालक में तांबा धातु का प्रयोग होता है।
और जबकि टेलीविज़न का आविष्कारक जे एल बेर्ड ने किया था। टेलीफोन का आविष्कारक जो है माइक्रोफोन, टेलीफोन ग्राहम बेल ने किया था। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, भारतीय रेलवे में बड़ी लाइन की लंबाई, ट्रैक की चौड़ाई होती है। तो बड़ी लाइन की लम, ये जो चौड़ाई होती है दो पटरियों के बीच, वो होती है वन सिक्स सेवन सिक्स यानी सोलह सौ छिहत्तर एम एम मिलीमीटर, या मीटर में रहेगा तो one point six seven six. अगर मीटर गेज रहेगा तो एक मीटर का होगा या एक हज़ार एम एम। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, पोंगल इस माह में मनाया जाता है। तो साथियों, पोंगल तमिलनाडु का प्रसिद्ध त्यौहार है जो जनवरी माह में मनाया जाता है। चलते हैं फिर अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, मैनोमीटर यंत्र का उपयोग से मापा जाता है। तो मैनोमीटर उपयोग जो है गैसों का दाब मापते हैं, जबकि वायुमंडलीय नमी जो है हाइग्रोमीटर से मापते हैं, और जबकि द्रवों का घनत्व जो है हम हाइड्रोमीटर से मापते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। तो साथियों, प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को मनाया जाता है, क्योंकि गांधी जी दक्षिण अफ्रीका सन अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में शेख अब्दुल्ला व्यापारी के मुकदमे के लिए गया था और वहाँ से लगभग 22 वर्षों के उपरांत 9 जनवरी 1915 ईस्वी में देश लौटा था भारत। और इसी के अवसर पर जो है 2003 ईस्वी से 9 जनवरी को 2003 ईस्वी से जो है 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न में। पंचतंत्र के लेखक हैं। तो साथियों, पंचतंत्र के लेखक विष्णु शर्मा हैं, जबकि महाभारत के लेखक वेदव्यास हैं। गीत गोविंद के लेखक जयदेव हैं, जबकि मालती माधव के लेखक भवभूति हैं। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, डुरंड रेखा इन दो देशों के बीच है। तो साथियों, डुरंड रेखा सर डुरंड के रे, सर डुरंड के द्वारा अठारह सौ छियानवे ईस्वी में खींचा गया था। उस समय भारत पाक, भारत और पाकिस्तान के बीच था, लेकिन बाद में यह रेखा जो वर्तमान में अभी भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच है। तो ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं अगले प्रश्न में।
दादर नगर हवेली की राजधानी है। साथियों, ये आज का अंतिम सवाल है, दादर एवं नगर हवेली की राजधानी, तो ये हो जाएगा वर्तमान में दमन में है, क्योंकि दादर एवं नगर हवेली और दमन द्वीप को 26 जनवरी 2020 में विलय कर दिया गया और इसका राजधानी दमन में बनाया गया। तो साथियों, ये था मेरा आज का आठवां प्रैक्टिस सेट। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर अच्छा लगे तो। तो फिर मिलता हूँ अगले वीडियो में।